कि दोस्तों इस्ते माले हैं तो आपनेत बारे में जुना ओगा लिगन आप जानते हैं कि मधर्बॉर्ट होता कया है इसके क्या यूज होता है मधर्बॉर्बॉर्ट में डिफेर्ट Crush होते हैं बैसक्री ओँजाते है और मधर्बॉर्ड के दुना थी थे要 qué हेलो दोस्तों मैं मैं मनो सारोव आपका स्वागत करता हूँ टेकनलोजी के चनल में चले दोस्तों सबसे पहला हम बात करते कि आखिर में यह मदर बोर्ड होता क्या है इसका बेसिकली क्या यूज़ है उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप पहचान सकते हैं Motherboard में कौनसा component कहां पर लगा जाता है तो अगर आम बात करें Motherboard की Motherboard computer का सबसे important part होता है जिसमें computer के सारे जरूरी components connect होते हैं जैसे कि hard disk हो गया RAM हो गया CPU हो गया Keyboard हो गया, mouse हो गया ये सारे जो भी hardware components होते हैं, वो motherboard में connect होते हैं और ये सा possible motherboard की वज़े से ही हो पाता है. This is a printed circuit board होता है जिसमें computer के सारे hardware components या important components जिसमें भी हमारा computer special हो पाता है. आ बहूद सारे ही छोटे components होते हैं और बड़े components भी होते हैं लिकिन यहां पम मैं आपको कुछ important component सी बताने वाला हो जिनके बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए तो आए दोस्तो अब हम जान लेते हैं कि कैसे आप पता लगा सकते हैं कि motherboard में कौन सा component कहां पर connect किया जाता है और उनका basically क्या use है तो दोस्तो यह रहा हमारा motherboard अब मैं आपको बताने वाला हो कि motherboard में कौन सा component कहां पर लगेगा और इनका basically क्या use है तो दोस्तो सबसे पहला जो component आता है जिसका नाम है CPU यहां पर आप देख सकते हैं white color का square में बना हुआ board है जिसके अंदर आप अपना CPU एड़ करते हैं जैसे की dual core हो गया i3 हो गया i5 हो गया i7 हो गया यह सारे प्रोसेसर हो गया तो अगर आपको प्रोसेसर आड़ करना है तो basically आप CPU के अंदर यहां पर आड़ कर सकते हैं इसके नेक्स कॉम्पनेंट आता है जिसका नाम है mouse चे तो अगर आप अपने motherboard में mouse चाहते हैं तो ऐसे में आप इस पोर्ट के अंदर जो भी green color का port दिखाए देरा आप यहां पर आपने mouse को आड़ कर सकते हैं इसके नेक्स कॉम्पनेंट आता है जिसका नाम है keyboard जै तो अगर आपको अपने motherboard में keyboard को आड़ करना है तो ऐसे में आप एक purple color का port होगा तो उसमें आप अपने keyboard को connect कर सकते हैं इसके बाद जो नेक्स पोर्ट आता है जिसका नाम है सीरियल पोर्ट जो अगर आप अपने मदर बोर्ट में किसी भी तरह का वीजियर पोर्ट एड़ करना चाहते हैं तो यह सब बेसिकली आप वीजियर पोर्ट की मदद से आसानी से कर सकते हैं इसके बाद जो नेक्स पोर्ट आता है जिसका नाम है पैलल पोर्ट जो यह पोर्ट बहुत है इंपोर्ट है माल लीजिए अगर आपको अपने मदर बोर्ट में किसी भी तरह का प्रिंटर या फिर स्कैनर आड़ करना है तो बेसिकली आप इस पोर्ट का इस्तमाल कर सकते हैं इसके बाद जो नेक्स पोर्ट आता है जिसके बारे में आप सभी लोगों ने सुनाई होगा जिसका नाम है यूएसपी पोर्ट जो अगर आपको किसी भी तरह का एक्स्टरनल हार्ट डेज्ट स्याफी पैंडराइब करना है अपने मदर बोर्ट से ने अपने कंप्यूर मे इंटरनेट केबल को कनेक्ट करना चाते तो बीसिकली ऐसे में आप लें केबल पोर्ट का यानि इस पोर्ट का इस्तमाल कर सकते हैं इसके बाद जो नेक्स पोर्ट आता है जिसका नाम है ओडियो पोर्ट जो अगर आप अपने मदर बोर्ड में यानि किसी भी तरह का ओडिय या फिर माइक या स्पीकर आड़ करना चाहते हैं तो ऐसे में आप इस आडियो पोर्ट का इस्तमाल कर सकते हैं इसके बाद जो नेक्स कॉंपनेंट आता है जिसका नाम है सीमोस बैटरी जै तो यह बहुत ही इंपोर्टेंट है लेकिन आजकल कि जितने भी मदर बोर्ड होते हैं उनमें फ्लॉपी का कोई इस्तमाल नहीं है तो इस कंडियो करना है तो इसके बाद आपको जितने इसके थे आड़ कार्ण ऐसाव्ड करना है तो यहां पर आपको जितने भी यह वाइट स्लौ्ट दिखा दे रहे हैं यह बेसिकली PCI Slot है तो यहां पर आप अपने एक्स्ट्रा मॉर्डम वीडियो कार्ड एक्साउंड कार्ड को एड़ कर सकते हैं पर नेक्स ल cosmos यहां पर अपने एक्सक्राइब कर सकते हो। पर नेक्स कॉउम्पनेंट आता है नाम हीड सिंह के बहुत ही इंपॉर्डन कोंपनेंन्त nł em Research तो ऐसे में heat sink बेसिकली उन heat को absorb कर देता है यानि कम कर देता है तो basically heat sink का यही इस्तमाल है इसके बाद जो next slot आता है जिसके नाम है RAM slot जो अगर आपको अपने motherboard में किसी भी तरह का RAM आड़ करना है तो basically ऐसे में आप इस RAM slot का इस्तमाल कर सकते है तो यहां पर आपको अपना RAM add करना होता है यानि connect करना होता है इसके बाद जो next important component आता है जिसका नाम है power connector जो दोस्तों आपके motherboard में जितना भी जो power supply होता है basically वो यही से होता है यही एक power connector है जिसकी मदद से आपके motherboard में पूरा जो power supply होता है तो दोस्तो ये थे motherboard में जितने भी components थे उनका basically use और उन्हें आप कहां कहां पे connect कर सकते हैं तो दोस्तो आपने देखा कि कितनी आसानी से आप जान सकते हैं कि motherboard में कौन सा component कहां पे लगा जाता है और इनका basically क्या use है आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर में ये motherboard होता है इनका basically क्या use है और इसके बाद आप किसी को भी बता सकते हैं कि motherboard में कौन सा component कहां पे लगा जाता है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो दोस्तो इस वीडियो कलब आसे इतना ही वीडियो पसंद आये तो like जरू करें, share भी करें मन में कुझे शॉला तो नीचे comment करें और अगर आपको इस तरह के वीडियो पसंद रहे तो आप अमाज़ चनल को free में subscribe कर सकते हैं नीचे subscribe कर क्लिक करके और bell icon पर दबाके लेटिस वीडियो की जानकारी पासकते हैं और अगर आपने अभी तक मुझे social media पर follow नीक है तो आप मुझे हम पर जाके follow कर सकते हैं लिंक आपको वीडियो के description पार्ट में मिल जाएगा तो दोस्ते फिल्टाओं मैं आपको एक नए वीडियो में तब तक के लिए गुट बाई